अगर आप आयार सिटी एप के दोवारा या वेबसाइट के दोवारा आप ट्रेन की टिकट्स बुक करते हैं और अगर आपका पेमेंट कट जाता है लेकिन शीट्स अवेलेवल नहीं होने के कारण या अधर रिजन के कारण आपके ट्रेन के टेगर्स बुक नहीं हो पाती है तो इसका सोलुशन आज मैं आपको बताऊँगा तो आपको क्या करना है सबसे पहले IRCity एप को ओपन करना है और उसमें आपको लोगिन करना है लोगिन करने के बाद में आप माई ट्रांजेक्शन पर कलिक करेंगे नीचे माई ट्रांजेक्शन पर कलिक करने के बाद में आप यहाँ पर फैल्ड ट्रांजेक्शन पर कलिक करेंगे इस पर क्लिक करने के बाद में आपको आपका ट्रांजेक्सन इ stripes नोट बुक दिखाएगा कि आपको टिट में नहीं हुई है और यहां पर आपको ट्रांजेक्सन आ इडी दोला और यहां पर आपको डेठ दिखाए देगी और कहां से कहां के लिए train book की थी आपको सब complete details दिखाई देंगी तो आपको उपर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद में आप देखेंगे कि मैंने भी train की tickets book की थी लेकिन available नहीं होने के कारण मेरी sheets book नहीं हो पाई थी तो उसके लिए मैंने refund के लिए क्या process किया था मैं बता रहा हूं आपको तो मैंने यहां पर देखो आप मेरा refund आ चुका है amount received from bank यहां पर प्रेफरेंस नंबर भी आ गए है और पांसो बहीं अलीस पॉइंट पांच का refund था मेरा तो आपको क्या करना ह है यहां पर more option पर क्लिक करना है नीचे more option पर आपको क्लिक करना है क्लिक करने के बाद में आप यहां पर contact us का option आ रहा है इसके उपर क्लिक करेंगे इसके उपर क्लिक करने के बाद में आप देखेंगे कि यहां पर IRCT के customer care के नंबर दे रखें दो customer care के नंबर दे रखें available है आप यहाँ पर call करके इनको transaction ID बताना है आपकी आपको अपनी transaction ID को बताना है और date बताना है कि इस date को हमने transaction किया था और यहां हमारी sheets book नहीं हो पाई वो region बता देना उनको भी पता चल जाता है कि कि इस जनसे आपकी tickets book नहीं हुई थी और इसका दूसरा solution यह है कि आप यहां पर इनको mail भी कर सकते हैं email कर सकते हैं care-irct.co.in पर इसके उपर आप इनको email कर सकते हैं और उसको में आपको mention करना है कि इस वज़े से mail train की tickets book नहीं हुई थी और आपको उसमें transaction ID भी mention करना है transaction ID और date दोनों में mention करना है फिर आपका reply दो दिन के अंदर अंदर आपका reply आएगा यहां पर आप देख सकते हैं कि मैंने scared वाली पर मैंने email किया था और इसमें मैंने mention किया था कि मेरा refund नहीं आया है यह देखिए मैंने यहां पर message किया था कि मैंने कल website के दोरा train की tickets book की थी लेकिन मेरा payment कट किया है लेकिन मुझे जल्दी से जल्दी refund करो तो मैंने इसमें transaction ID और date mention कियी थी तो आप देख सकते हैं उपर इनकी email आई हुई है मेरे पास यहां पर पहले यह ticket ID को mention करेंगे कि आपकी यह ticket ID है इसके दोरा आपका solution होगा फिर आप नीचे देख सकते हैं कि उन्होंने message कि आपको हुई है के लिए हमें खेद है हमने refund के लिए कदम उठाए जा चुके हैं और जल्दी आपको refund मिल जाएगा उसके बाद में आप देखेंगे कि मेरे पास यह refund की दूसरी email आई है IRCTC refund mail यहां पर आप देख सकते हैं कि dear customer हमने आपके transaction ID और यह 542.5 आपके अकाउंट में transfer कर दिये गए है refund process data 23 तरीक और मैंने book के थी 21 तारीकों 21 तारीकों मैंने book की थी train की टिकर से जो नहीं हुई थी दो दिन के अंदर अंदर मेरा refund आ गया है मातर दो दिन के अंदर तो अगर आप यह दोनों solution करेंगे तो जल्दी से जल्दी आपका refund आपके account में आ जाएगा thank you so much guys